Hello friends, most welcome, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Hindi techniques 2 में। दोस्तों आज मैं बात करने वाला हूं ctr के बारे में। दोस्तों ctr चाहे adsense की हो, ctr चाहे किसी youtube channel की हो, ctr चाहे किसी वेबसाइट की हो, दोस्तों क्या है ये ctr और कैसे ये इफेक्ट करती है आपके adsense को, आपके youtube को, आपकी वेबसाइट को। दोस्तों सारी चीजें मैं इस वीडियो में क्लियर करूंगा, वीडियो को लास्ट तक का जरूर देखिएगा। इसके अलावा कैसे आपको अपनी ctr को चेक करना है उसका वीडियो का लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहां से जाकर आप देख सकते हैं। इसके अलावा कैसे आप अपनी ctr को कंट्रोल कर पाएंगे, यानी कैसे कहां पर ये इंक्रीज करनी है, कहां पर डिक्रीज करनी है, कैसे ये आपकी पूरी तरह से आपके कंट्रोल में होगी, वो सारे डिस्क्रिप्शन में वीडियोस दिए हुए हैं, वहां जाकर आप वीडियो देख सकते हैं। चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी लोगों से छोटी सी रिक्वेस्ट है, हमारा वीडियो आपको अच्छा लगे तो प्लीज लाइक करना, शेयर करना और हमारे चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद ये रेड सर्कल में जो बेल आइकन का बटन दिख रहा है इसको प्रेस करना ना भूलें, जिससे कि हम कोई भी नया वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम आपको बताना चाहेंगे ctr, ctr की फुल फॉर्म आखिर क्या होती है। दोस्तों ctr का मतलब है click through rate. दोस्तों जैसे कि आपका रिजल्ट आता है उसमें आपकी कितनी परसेंटेज आती है, सेम ऐसे ही ctr है। ctr का मतलब है click through rate, यानी जैसे आपकी वीडियो पर 100 एड्स शो किए जाते हैं तो उनको इंप्रेशन बोला जाता है, और जितने भी लोग उस पर क्लिक करते हैं या फिर उसको पूरा देखते हैं तो उसको क्लिक बोला जाता है। दोस्तों जैसे आपके वीडियो पे ऐड आते हैं, अगर 100 ऐड आते हैं और 10 लोग उसको क्लिक करती हैं या फिर उसको पूरा देखते हैं तो वो क्लिक रेट कहलाता है। यानी 100 में से 10 लोगों ने अगर क्लिक किया या फिर उसको पूरा देखा तो वो 10% का आपका ctr होगा। तो दोस्तों अब बात करेंगे youtube और adsense और ब्लॉग या वेबसाइट जो भी है उसमें क्या डिफरेंस आता है। दोस्तों तो बात करेंगे youtube की। तो दोस्तों youtube में हमारा ctr अच्छा होना चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा होना चाहिए, जिससे कि दोस्तों पता लग सके कि हमारे जो वीडियो है, हमारा थंबनेल है वो कितना अट्रैक्टिव है। अगर हमारा वीडियो 10 लोगों के सामने जाता है तो उसमें से कितने लोग हैं जो उसको क्लिक करते हैं और वीडियो को देखते हैं। तो इसलिए हमारा youtube में ctr ज़्यादा होना चाहिए। अब दोस्तों बात करेंगे adsense की। तो दोस्तों adsense में ctr ज़्यादा करने की कोशिश कभी मत करना, पता चला आप लोग लग जाते हैं अपने वीडियोस को ओपन करके और उसमें हर ऐड पर क्लिक करते हैं, जिससे आपको पैसा ज़्यादा मिलता है, लेकिन बाद में आपको पता चलता है आपका जो adsense account है वो डिसेबल कर दिया गया है। तो दोस्तों adsense का जो ctr है उसको कंट्रोल करने की ज़रूरत है। अगर वो 15% से ऊपर जाता है तो उसको आप कंट्रोल करना पड़ेगा। तो दोस्तों youtube का जो ctr है उसको इंक्रीज करने की कोशिश करें, बढ़ाने की कोशिश करें, और वो इंक्रीज आपके करने से नहीं होगा, वो आपके थंबनेल को इतना अट्रैक्टिव बनाइए जो बंदा उसको देखे उस पर क्लिक करे। तो इस तरह से आप अपने youtube का ctr बढ़ा सकते हैं। और adsense में दोस्तों आपको लगता है कि आपका जो ctr है वो बढ़ रहा है, उसको कंट्रोल करना चाहते हैं, कम करना चाहते हैं, तो अपने वीडियो में जाइए और उसकी मोनेटाइज में जाकर स्किपेबल एड और नॉन स्किपेबल एड को डिसेबल कर दीजिए दोस्तों। तो इस तरह से आप अपने adsense के ctr को कंट्रोल कर पाएंगे। अगर ब्रीफली देखना चाहते हैं कि कैसे हम अपने ctr को कंट्रोल कर सकते हैं तो डिस्क्रिप्शन में वीडियो दिया हुआ है, वहां पर हम आपको बताया है पूरी तरह से कि कैसे आप अपने ctr को कंट्रोल कर सकते हैं youtube में या फिर adsense में। दोस्तों सेम क्राइटेरिया होता है, इनवैलिड क्लिक बोला जाता है वेबसाइट्स पर और ब्लॉगर पर। तो दोस्तों वहां पर बहुत सारे प्लगइन्स ऐसे आते हैं जो नोट करते हैं, अगर कोई बंदा एक बार से ज़्यादा या दो बार से ज़्यादा आपके जो वेबसाइट पर जाकर ऐड पर क्लिक करता है तो वो ऑटोमेटिकली ब्लॉक हो जाता है। तो उसमें घबराने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि इनवैलिड क्लिक से आपकी जो वेबसाइट है वो बंद हो सकती है, आपका adsense अकाउंट जो है वो डिसेबल हो सकता है। तो अपनी वेबसाइट को भी कंट्रोल करके रखें, सिक्योरिटी प्लगइन्स उसमें इंस्टॉल करके रखें। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और ctr क्या है ये आपके समझ में आ गया होगा। इसके अलावा कोई प्रॉब्लम होती है तो कमेंट सेक्शन में आके हमसे पूछ सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, मिलते हैं फिर से एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।